हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से मेरे वीडियो में एक बार। दोस्तों, वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करेगा, पूरा वीडियो देखेगा तो अधूरी जानकारी मिलेगी, आप समझ नहीं पाओगे जेनरिक और ब्रांडेड दवा के बारे में। देखिए, आप देख सकते हैं मैनकाइंड कंपनी की दोनों दवाइयाँ हैं, एक जेनरिक है एक ब्रांडेड है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक मोक्सीकाइंड सीवी छः सौ पच्चीस, इसमें साल्ट कंपोजिशन क्या है, एंटीबायोटिक दवा है, एमॉक्सिसिलिन फाइव हंड्रेड फाइव एम के साथ में क्यू आर कोड भी लगा हुआ है, आप देख सकते हैं इसका जो है रैपर पे। और यह दवा जो है ब्रांडेड है, मोक्सीकाइंड सीवी छः सौ पच्चीस बहुत फेमस ब्रांड है, हर जगह आपको आसानी से बहुत अवेलेबल मिल जाएगा। दोस्तों ये आप देख सकते हैं दूसरा वाला ये भी मैनकाइंड का ही है, लेकिन यह जो है जेनरिक दवा है, महामोक्स के नाम से सीवी छः सौ पच्चीस। दोनों में साल्ट कंपोजिशन सेम है, आप ये नहीं कह सकते हो कि साल्ट कंपोजिशन अलग अलग है। लेकिन एमआरपी की बात करेंगे तो यह एक डीपीसीयू प्रोडक्ट है, यानी सरकार ने इसके मूल्य को जो है निर्धारित कर दिया। ड्रग प्राइस कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ने, यह एक संस्था है जो इसके प्राइस को जो है कंट्रोल करती है कि इसकी एमआरपी चाहे जेनरिक में हो ब्रांडेड में हो, इसको ज़्यादा जो है इससे जितना सरकार ने निर्धारित किया है इससे ऊपर नहीं बेचा जा सकता है। देखिए, जो ब्रांडेड दवा है इसकी एमआरपी एक सौ इक्यानवे रुपये है और जो जेनरिक दवा है इसकी एमआरपी दो सौ चार रुपये साफ साफ आप देख सकते हैं यहाँ पे। दोस्तों आपको बता दूँ कि यह जो है बीस इक्कीस रुपये से ऊपर नहीं हो सकता है इसकी एमआरपी जो है। ऐसा नहीं कोई इसको पच्चीस रुपये या फिर जो है कि तीस रुपये पर टैबलेट बेच सकता है, ऐसा नहीं हो सकता है। देखिए, नोवा मोक्स सीवी छः सौ पच्चीस, नोवा क्लैब, नोवा मोक्स और नोवा क्लैब दोनों है। नोवा क्लैब छः सौ पच्चीस जो है यह जेनरिक दवा है, लेकिन नोवा मोक्स सीवी छः सौ पच्चीस वह जो ब्रांडेड दवा है। सिप्ला कंपनी की दोनों दवाइयाँ दोस्तों आप देख सकते हो। अभी बात कर लेते हैं मैनकाइंड का जो है, और जो है देखिए आप, आप, आप सोचेंगे कैसे आप पता करोगे, बहुत लोगों को जानकारी, लोग सोचते हैं कि ये तो बड़ी कंपनी की दवा है तो यह दवा जो है जेनरिक कैसे हो सकती है। दोस्तों आपको बता दूं कि जितने भी बड़ी बड़ी कंपनी हैं, मल्टीनेशनल कंपनियां हैं, वो अपना जो है जेनरिक दवा भी लाई हैं मार्केट में। देखिए जेनरिक दवा पे क्या होता है, उनका कोई मार्केटिंग का खर्चा नहीं गिरता है, इसलिए वह जो है दवा जेनरिक हो जाती है। और जो ब्रांडेड दवाइयाँ हैं उनका मार्केटिंग का खर्चा गिरता है और तरह के कई जो है प्रकार के उनके ऊपर खर्चे गिरते हैं, तो इसलिए जो है ब्रांड हो जाता है धीरे धीरे। और देखिए रिस्पांस में कोई कमी नहीं मिलेगी, चाहे जेनरिक दवा हो या ब्रांडेड। देखिए दोस्तों, बहुत लोगों के दिमाग में होगा कि नहीं जेनरिक है तो इसमें जो है साल्ट कंपोजिशन जो इसमें मिला हुआ है वो कम होगा, उसकी क्वांटिटी कम होगी जो है, ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। देखिए अगर इसमें साल्ट कंपोजिशन कम होगा जेनरिक में, ब्रांडेड में ज़्यादा होगा, क्योंकि रैपर पे लिखा है ये तो कंपनी लिख कर दे रही है, ऐसा नहीं कि कोई जो है दूसरा इसको अलग से वो कर रहा है। तो जब लिखा है या तो फिर कंपनी चीटिंग कर रही है या फिर अनलीगल हो जाएगा यह चीज़ जो है। इसलिए जो जेनरिक दवा होती है, ब्रांडेड दवा होती है, दोनों काम करती है। इसमें आप ये नहीं कर सकते नहीं जेनरिक जो है कम काम करेगी, ब्रांडेड ज़्यादा काम करेगी, दोनों काम करेगी क्योंकि साल्ट कंपोजिशन सेम है। देखिए नोवा क्लैब छः सौ पच्चीस और जो नोवा मोक्स सीवी छः सौ पच्चीस। दोस्तों आपको करना क्या है, अगर आप जेनरिक दवा के बारे में जानेंगे तो आपको फ़ायदा कैसे उठाना है, फ़ायदा आपको लेना है। अगर आपको जेनरिक दवा की जानकारी है तो आप डॉक्टर से या फिर जो है मेडिकल स्टोर वाले से बोल सकते हैं कि यह दवा जेनरिक है, यह जो हमें एमआरपी से जो है जो भी साठ सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट जो डिस्काउंट है वो हमको दीजिए। बहुत लोगों के दिमाग में होगा कि क्यूआर कोड लगा हुआ है तो यह दवा जो है जेनरिक हो जेनरिक नहीं हो सकती है, ब्रांडेड होगा। देखिए क्यूआर कोड का ब्रांडेड दवा या जेनरिक दवा से कोई लेना देना नहीं है। क्यूआर कोड दोस्तों इसलिए लगाया गया है किसी भी दवा के रैपर पर देखिए क्या होता है, दवा दवा में काम करने वाले कुछ लोग इतने माहिर होते थे कि वह जो है अपना थर्ड पार्टी से मैन्युफैक्चरिंग कराते थे और रैपर जो है किसी मल्टीनेशनल कंपनी या किसी बड़ी कंपनी जो ब्रांडेड कंपनी होती थी उसके रैपर को जो है दवा के ऊपर लगा के वह जो है उस नाम से, बड़ी कंपनी के नाम से उस दवा को सेल करते थे, अपना बेच देते, अपना मुनाफा कमाते थे। ये चीज़ें जो है कंपनियों को पता चली तो कंपनी ने फिर जो है इस पर क्या किया, जो है सरकार ने इसको अप्रूवल दिया कि जो है इस जितनी भी दवाइयाँ हैं ब्रांडेड या जेनरिक हैं, आप कंपनियां जो है उस पर अपना जो है क्यूआर कोड जो है लाएँ। तो ऐसे कंपनियों ने अपना जो है इस पर क्यूआर कोड लाया। इसका जो है जेनरिक और ब्रांडेड से कोई लेना देना नहीं है। दोस्तों आपके दिमाग में यह बात आएगा कि कैसे हम पहचानें कि यह जेनरिक है या ब्रांडेड। तो दोस्तों आप जो है ऑनलाइन जो है बहुत सारे ऐप हैं, वहाँ जाइए, सर्च करिए, वहाँ से आपको मिल जाएगी जेनरिक दवा कौन सी है, कौन सी ब्रांडेड दवा है। दोस्तों इस पर मैंने कई सारे वीडियो बनाया हूँ, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। वीडियो अच्छा, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।